नमस्ते, sahaayata VINAYAKA शरणम। आज एक बहुत इम्पोर्टेंट डे है हमारे लिए, क्योंकि कल ही sahaayata VINAYAKA CHATURTHI puja कर रहे हैं हमारा sahaayata VINAYAKA मंदिर में, और ये लाइव रहेगा सभी को। और ये पूजा बहुत इम्पोर्टेंट इसलिए है क्योंकि भगवान गणेश जी का जन्मदिन है और उस दिन हम सबको अपना अपना गिफ्ट देंगे। हमारा जो भी इच्छा है वो इच्छा पूरा करने वाले हैं और बहुत इम्पोर्टेंट है कल। और आज हम कल पूजा के लिए तैयारी के बारे में बताएंगे, क्या करना होगा आपको आज, और आपका प्रार्थना कैसा रहना है और आपका साधना कैसा रहना है। और जो लोग 21 दिन का व्रत कर रहे हैं तो वो व्रत अभी कल समाप्त होगा, 21 डेज कंप्लीट होगा, 21 दिन, और ये व्रत का फल आप मिलेंगे, आप लेंगे, ये फल आपको मिलेगा, तो वो फल लेके जाएंगे कल। तो आज सबसे अच्छा और सबसे पावरफुल साधना रहेगा आज पूरा दिन 24 आवर्स। तो फिर सुबह कल 6:30 बजे ये एक दिन का मतलब 24 दिन का साधना अच्छा रहना चाहिए। आप अपना अपना काम करते रहेंगे, वर्क कर रहे हैं, ऑफिस में काम कर रहे होंगे, बिजनेस देख रहे होंगे, या आपका अपना घर में रसोई कर रहे होंगे। So whatever you do, you will continue this sadhana, because this sadhana is an internal sadhana. बाहर कुछ नहीं है, लेकिन अंतर करना, अंतर्मुख में करना है। तो you must get the best benefit of this sadhana. तो इसके बारे में आज हम चर्चा करेंगे। और जो लोग यहाँ पे लाइव ये क्लास अटेंड कर रहे हैं तो आप अभी से शुरू कर दीजिए, और जो लोग अभी अटेंड नहीं कर रहे हैं, हो सकता है कि बाद में आप हमारा चैनल में, यानी कि हमारा जो वेबसाइट है w w w dot sahaayata dot O R G slash chaturthi, तो उसमें आपको वो वीडियो, ये वीडियो आपको मिल जाएगा। आप देखिए, सुनिए, समझिए और उसको पालन करिए ये 24 आवर्स मिनिमम। और मेरा ये पहला एक रिक्वेस्ट है आप सभी को कि ज़रूर डे 1 जो 18 अगस्त को शुरू हुआ था, तो उस दिन से आज तक, आज का भी ये वीडियो अपलोड हो जाएगा, तो आज तक ये 20 डेज का जो क्लासेस हैं वो ज़रूर प्ले करके सुनिए जितना तक हो सके। हो सकता है कि आप एवरीडे आप लाइव अटेंड कर रहे हैं और कुछ लोग ऐसे हैं कि कुछ लोग कुछ दिन आप मिस भी कर दिए होंगे और वो मिस करके फिर हमारा वेबसाइट में एक बार देख लिए होंगे। फिर भी आज जितना तक हो सके तो वो वीडियोस अपना अपना टाइम के हिसाब से देख लीजिए। काफ़ी ज़्यादा समय है, फिर भी आप फास्ट फॉरवर्ड के रूप में, मतलब जो स्पीड डबल एक्स करके आप फास्ट फास्ट भी सुन सकते हैं, लेकिन आपको सिर्फ वो सब ब्लॉक्स और जो कुछ भी हम सीखे हैं वो याद आ जाए, एक रिवीजन जैसा हो जाए। और आप अगर कुछ नोट्स भी बना के आप तैयारी रहेंगे तो बहुत अच्छा है, ताकि कल जो प्रार्थना करेंगे वो जो 6:30 टू 7 o'clock मेरा प्रिपरेशन क्लास रहेगा, साथ में वो प्रेयर भी होगा। So we will also be doing the prayer simultaneously. तो इसलिए आपको ये सब फटाफट याद रखना चाहिए, जो कुछ भी, जैसे मैं obstacles के बारे में बोला हूँ, कर्मा के बारे में बोला हूँ, रिलेशनशिप्स के बारे में बोला हूँ, आपका हर्ट्स कैसे हैंडल करना है वो भी बोला हूँ। तो ये सब आपको रुकावट नहीं बनना चाहिए, बाधाएँ नहीं बनना चाहिए भगवान का आशीर्वाद पाने के लिए। They should not become the obstacles. So you can, if you just revise everything, at least you will be able to do that sadhana which you have not done, or the homework which are, which you were supposed to do that you might have missed out. So वो सब एक बार आपको याद आ जाएँगे और उसके बाद कुछ आपके साथ वो कॉन्टेम्पलेशन करते वक्त आपका वो ब्लॉक भी निकल जाएँगे आज ही। सो that कल जब आएँगे आप बिल्कुल क्लीन स्लेट के रूप में आएँगे। You will be like a clean slate, जहाँ पे आशीर्वाद लेंगे और कोई रुकावट ना आए। और उसके बाद आपका ग्राउंड, यानी कि आपका हृदय, वो ग्राउंड है, वहाँ बहुत अच्छा तरह प्रिपेयर हुआ हो। So that way you will be able to receive the maximum grace and your problems will be solved. Your desires will be fulfilled. तो आपको याद रखना चाहिए, एक सबसे बड़ा जो समस्या हो या जो इच्छा है वो पूरा नहीं हो पा रहा है, बहुत दिन से, बहुत सालों से आप ट्राई करते आ रहे हैं लेकिन नहीं हुआ, और कल वो पूरा होने का संभावना ज्यादा है, क्योंकि ये गिफ्ट है, जो भी मांगेंगे देंगे। देखिए, जब आपका बर्थडे होता है तो आपको गिफ्ट लेके आते हैं, सब गिफ्ट्स लेके आते हैं, भगवान के पास हम गिफ्ट्स लेने जाते हैं। तो इसलिए आप जो भी पूछना चाहते हैं, बर्थडे है तो वो मना नहीं करेंगे। इसलिए कल डेफिनेटली सुबह साढ़े छह बजे तक ऑन टाइम आ जाइए, हमारा क्लास और प्रिपरेशन स्टार्ट हो जाएगा। वो एक मिनट भी मिस मत करिए, स्टार्टिंग में ही वेरी इंपॉर्टेंट है, क्योंकि मैं जो बेसिक ग्राउंड प्रिपेयर करना है करके तुरंत हम प्रार्थना में चले जाएँगे। तो एक टोटल प्रोसेस जैसा होगा कल। Tomorrow it will be like a process and it will be very powerful process. So you should attend the entire session from 6:30 to 8 o'clock. तो अभी मैं 6:30 to 8 o'clock क्या होगा मैं बता रहा हूँ। साढ़े छः बजे हमारा जैसे एक क्लास इंट्रोडक्शन के साथ एक क्लास शुरू हो जाएगी। उसके बाद फिर हम प्रार्थना भी उसी समय करवाएंगे आपका, और मेन प्रेयर जो है सेवन टू सेवन फिफ्टीन में होगा। फिर सेवन फिफ्टीन के बाद कुछ शेयरिंग रहेगा, कुछ शेयरिंग रहेगा, कुछ क्वेश्चन आंसर्स रहेगा, वो सब है। उसके बाद puja शुरू होगी। तो ये puja जो है वो अर्चना puja है, तो आपका जो इच्छाएं हैं वो पूरा कर सकते हैं। और वो प्रेयर तो हो गया, लेकिन ये puja के लिए आपका नाम, आपका गोत्रम नाम, वो और आपका संकल्प, ये तीन बहुत इंपॉर्टेंट है। और आपका ईमेल आईडी वेरी इंपॉर्टेंट। तो ये चार चीज हमको दे देंगे। जैसे रजिस्टर कर दिया तो आपके नाम में और आपका संकल्प के लिए हम खुद प्रार्थना करेंगे वो puja में, और मेरा और कोई काम नहीं है वहां पे, केवल प्रार्थना करना आपके लिए। और बाकी जो हमारा पंडित जी करेंगे वो शास्त्र के अनुसार वो अर्चना puja करेंगे, वो श्लोका चैंटिंग होगा, और वो चैंटिंग के समय उस समय वो एक्चुअल प्रेयर्स और ब्लेसिंग्स आएगा, तो वो आप कंप्लीट करेंगे और आठ बजे तक समाप्त हो जाएगा, puja समाप्त हो जाएगा। उसके बाद अपने अपने घरों में जो puja करना है वो कर सकते हैं, लेकिन वो जो क्लास इसलिए है ताकि आपका puja का प्रिपरेशन अच्छा रहेगा। एक उदाहरण बताऊंगा, वन एग्जाम्पल। Now सपोज आप सब तो जानते हैं डोसा, डोसा तो खाते हैं, बहुत अच्छे तरह स्वादिष्ट बनता है, ऑनियन डोसा, मसाला डोसा एक्सेट्रा। तो ये डोसा का जो बैटर है, बैटर इंग्लिश में बोलते हैं लेकिन हिंदी में क्या मालूम नहीं है, वो जो वाइट लिक्विड जो होता है ना, तो वो उसको लेकर लैडल से और डोसा बनाते हैं, पैन के ऊपर डालते हैं और पतला सा बना के फिर वो डोसा खाते हैं, बहुत अच्छा स्वादिष्ट रहता है। लेकिन अगर वो जो बैटर है वो कुछ टाइम नहीं रखा, इमीडिएटली जैसे बनाया वैसे ही डाल दिया, तो उसका क्वालिटी एक तरह होता है, वो अच्छा टेस्ट नहीं बनता। लेकिन अगर एक दिन उसको फर्मेंट करने रात को छोड़ा, तो वो बैक्टीरिया जो है उसको फर्मेंट करता है। वो फर्मेंट करने के बाद वो थोड़ा खट्टा टेस्ट आता है, बहुत अच्छा टेस्ट होता है। तो वो पहले एक बार सोचे डोसा डाल दिया, कुछ रो, रोका नहीं, कुछ दिन, एक दिन के लिए नहीं रोका, लेकिन वैसे ही डायरेक्टली डाल दिया, तो अरे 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 गड़बड़ हो गया, हमको एक दिन रोकना चाहिए था करके फिर वो वापस डोसा को बैटर में बदल नहीं सकते। You can not redo that. So जो कुछ भी करना है, डोसा अगर आ, पैन के ऊपर जाता है उसके पहले ही जो कुछ भी करना है करना है। अगर सोचिए उसमें और थोड़ा नमक ज्यादा डालते, उसमें थोड़ा प्याज डालते, उसमें धनिया पत्ता डालना चाहते हैं, you want to put coriander और समथिंग इन द डोसा, तो देन आपको पहले कर देना चाहिए, जो कुछ भी करना है उसी समय पर कर देना चाहिए। एक बार बन जाएगा उसके बाद डालना, वो उसका टेस्ट नहीं आता। सो लाइक दैट अभी जो हम ये puja कर रहे हैं, जितना तक करना चाहिए ये 21 दिन का साधना, तो वो तो कर लिए हैं, लेकिन सोचिए कुछ लोग हैं वो अभी तक नहीं कर पाए। एटलीस्ट एक दिन 24 आवर्स आप puja के लिए तैयारी करेंगे तो आपका रिजल्ट्स भी उतना ही अच्छा आएगा। तो आप सब इतना आ, ये से मतलब जो जुनून के साथ और इंटरेस्ट के साथ, डिटर्मिनेशन के साथ जो प्रार्थना कर रहे हैं, आपको बहुत आशीर्वाद मिले कल, और उसमें कल puja में आपको बहुत अच्छा एक्सपीरियंसेस हो और साथ में आपका ब्लेसिंग्स भी आए। तो ये कुछ चीजें बोलूं, बोला हूं। अभी I will be adding a few more things for your puja tomorrow. So tomorrow कल आप आएंगे, आप हेड बाथ करके आएंगे। इसका मतलब सर के ऊपर पानी डाल के पूरा स्नान करके आएंगे प्रोग्राम के पहले। जो भारत देशवासियों के लिए कोई प्रॉब्लम नहीं है क्योंकि सुबह सुबह उठ के स्नान कर लेते हैं, puja के लिए तैयारी भी हो जाती है। लेकिन बाहर से जैसे विदेश यानी कि अमेरिका से, यूएसए से या यूके से, या उनका टाइम डिफरेंस थोड़ा डिफरेंट अलग रहेगा। सो वो भी स्नान कर सकते हैं। सुबह जो स्नान किए हैं तो उनको शाम होता है। यूके फॉर यूएसए फॉर एग्जांपल अभी छः बजे, सो टेक्सास सेंट्रल अमेरिका में वन एंड हाफ आवर्स थोड़ा डिफरेंस आएगा। मतलब अगर हम साढ़े छः बोलते हैं तो उनको आठ बजता है शाम को, तो आठ बजे के पहले स्नान कर सकते हैं या सुबह जो है वो भी आप स्नान कर सकते हैं। हेड बाथ फिर से करने की जरूरत नहीं है। और उसके बाद फिर आप अपना puja एटलीस्ट पंद्रह मिनट प्रे करके फिर ज्वाइन कर लीजिए, या ज्वाइन करके अपने puja में प्रे करिए, क्योंकि सिक्स थर्टी के पहले हम भी स्टार्ट नहीं करते हैं। तो आप ठीक सिक्स थर्टी को स्टार्ट हो जाएगा कल। और, और एक बात है, जो लोग रजिस्टर किए हैं, नाम गोत्रम नाम सब दिए हुए हैं, वो लोग Online में ज्वाइन करेंगे, Zoom कॉल में ज्वाइन करेंगे। मतलब ये Zoom कॉल आपका ये काम नहीं करेगा कल। मैं फिर से रिपीट कर रहा हूं, अगर इस Zoom कॉल में डायरेक्टली क्लिक करेंगे तो ये और एक प्रो, सेशन प्रोग्रेस में है बोल के आएगा आपको, मतलब वो Zoom कॉल काम नहीं करेगा, ये लिंक काम नहीं करेगा कल। कल और एक Zoom लिंक करेंगे, वो केवल रजिस्टर्ड वालों को ही मिलेगा। फिर से मैं बता रहा हूं, ये जो Zoom कॉल का लिंक आज वो काम नहीं करेगा, कल दूसरा Zoom लिंक मिलेगा और उन लोगों को मिलेगा जो लोग उनका नाम रजिस्टर किए हुए हैं, तो वो आप अटेंड कर सकते हैं। इसलिए मैं चाहूंगा कि जल्दी से जल्दी इमीडिएटली सेशन होने के बाद आप जाकर रजिस्टर कर लीजिए। तो हमारे रजिस्ट्रेशन के लिए लिंक आपको मालूम है, sahaayata dot O R G slash chaturthi. पहले H T T P S colon double slash वो डालना जरूरी है, कभी कभी वो लिंक में नहीं जा, जाता है, इसलिए H T T P S colon double slash sahaayata dot O R G slash chaturthi. नहीं तो हमारा वेबसाइट में chaturthi का पेज वो मिल जाएगा, और आपको भी डेली प्रेयर में अगर आप व्हाट्सएप ग्रुप में हैं तो आपको वहां पे भी मिल जाएगा। हमारा वेबसाइट में आज कोशिश करेंगे कि हमारा मेन पेज में ही मिल जाएगा, जैसे sahaayata डॉट ओ आर जी जाएंगे तो वहीं पे आपको मिल जाना चाहिए, वो आज कर लेंगे। दूसरी बात, अगर रजिस्टर नहीं किए कर लीजिए। और एक वे भी है लिंक रजिस्टर करने के लिए, calendly dot com slash sahaayata slash chaturthi, calendly dot com slash sahaayata slash chaturthi, उसमें जाएंगे तो डायरेक्टली रजिस्टर कर सकते हैं वहां पे। केवल आपको ये puja में भाग लेने के लिए आपको एक सौ एक रुपया दक्षिणा में डालना है और वो पे कर सकते हैं, वहीं पे सब डिटेल्स लिखा हुआ है। तो आपको एक मेल आ जाएगा, उसमें आपको puja का विधि सब बाद में हम भेज देंगे। तो आपको वो टोटली रजिस्टर एक दिन के पहले, मतलब आज जरूर रजिस्टर कर लीजिए, और उसमें केवल सौ लोगों के लिए ही रहेगा, जो उससे ज्यादा वो रजिस्ट्रेशन नहीं ले सकता, क्योंकि ये Zoom कॉल में केवल सौ लोग अटेंड कर सकते हैं। तो आप बिना लेट करके, क्योंकि ऑलरेडी काफी रजिस्ट्रेशन आ चुके हैं और थोड़ा ही बाकी है, और वो वो भी खत्म होने के पहले आप रजिस्टर कर लीजिए। और एक बात, सोचिए जो लोग रजिस्टर नहीं कर पाए और उनको डायरेक्टली लाइव यहाँ अटेंड नहीं कर पा रहे, तो उनके लिए क्या करना है? तो वो क्या करना है, आप वहाँ आपको एक यूट्यूब लिंक दे दे देंगे और sahaayata dot O R G slash chaturthi में ही आपको मेन वीडियो, जो मेन वीडियो रहता है वहां आप देख सकते हैं। आप पार्टी मतलब आप उसमें भाग तो ले सकते हैं, वॉच कर सकते हैं, देख सकते हैं, लेकिन हम आपके लिए वो नाम कर नहीं पाएंगे। दूसरी बात, हम सौ सौ लोगों का इसलिए रखे हैं क्योंकि वो puja होते वक्त हम एक एक का संकल्प लेंगे, हमारे पास भी टाइम रहना चाहिए उनके लिए हम प्रार्थना करने के लिए, इसलिए उससे ज्यादा नहीं कर पाएंगे। लेकिन यहाँ मंदिर में चालीस लोगों का puja, मतलब वो अपना रजिस्टर कर चुके हैं, वो फुल हो गया है और उसमें और एक्स्ट्रा कोई ले नहीं सकते बरहमपुर वालों के लिए, जो जो लोकली यहाँ आके अटेंड करेंगे। तो बाकी लोग जो बरहमपुर के हैं वो अटेंड करना चाहते हैं, वो भी Online में ही अटेंड करेंगे, और कुछ लोग यहाँ आकर देखना चाहते हैं तो वो मंदिर भी आके जगह के अनुसार वो यहाँ बैठकर अटेंड कर सकते हैं। तो आपको ये एक इम्पॉर्टेंट मैसेज था, मैं आपको बोलना चाह रहा था, क्योंकि आप मिस ना करें, ये प्रोग्राम बहुत पावरफुल है, मिस ना करें। अभी यूट्यूब लाइव में कितने लोग भी जाकर अटेंड कर सकते हैं, हजारों नहीं लाखों लोग भी अटेंड कर सकते हैं। तो उसके लिए आपको वो लिंक भी हमारा वेबसाइट में मिल जाएगा, sahaayata dot O R G slash chaturthi, उस लिंक में आपको मिल जाएगा। आपको व्हाट्सएप में भी आपको वो लिंक सब भेजा जाएगा। तो आप जब वो लिंक को क्लिक करेंगे, कल साढ़े छह बजे तक वहां पे एक प्लेकार्ड रहेगा जहां पे बोलेंगे कि कल VINAYAKA CHATURTHI puja के लिए welcome, और वो इतने घंटों में आपका स्टार्ट होगा। तो वो साढ़े छह बजे का स्केड्यूल्ड है, तो उस समय डायरेक्ट लाइव हो जाएगा। तो उस समय आप डायरेक्टली पार्टिसिपेट कर सकते हैं और प्रे कर सकते हैं। तो एक तो मैं सबसे पहले बोलूंगा कि रजिस्टर जरूर कर दीजिए अर्चना puja का, और लेट ना करके, वो इसके पहले फुल हो जाएंगे तो फिर मिस ना करें। अगर नहीं मिला तब नेक्स्ट प्रायोरिटी है, आप यूट्यूब लिंक में पूरा सेशन वॉच कर सकते हैं और अपने घर में बैठकर प्रार्थना कर सकते हैं। तो ये और एक हो गया। तो आप जब अभी puja करते हैं तो जैसे आपका वीडियोस, आपका साधना मैं बता रहा हूं आज, तो जो भी वीडियोस है सब देखें, अगर देख पाएंगे तो बहुत अच्छा, नहीं तो वो सब्जेक्ट आप sahaayata dot O R G slash chaturthi वो लिंक में जैसे क्लिक करेंगे तो वहां पे आपको एक राइटअप है, एक डिस्क्रिप्शन है उस दिन का क्या हम बात किए थे, तो वो भी वो पढ़ लें तो अच्छा है, so that you can start thinking about it, contemplating on, on it, and you can do the sadhana what has been asked.
तो ये रहा आपका प्रिपरेशन कल का पूजा के लिए। और आज मैं और एक छोटा सा चीज मैं बताऊंगा, so that you can do that sadhana as well. अभी शुरू करते हैं। देखिए, आपको जो पूजा करेंगे तो ग्रुप प्रेयर बहुत पावरफुल होती है, सामूहिक प्रार्थना। सो सामूहिक प्रार्थना कैसा होगा काम? जैसे आप इंडिविजुअली बोलते हैं भगवान को कि मेरा ये काम कर दो, तो उसके लिए आशीर्वाद देते हैं। और सामूहिक प्रार्थना करने से आप अपने लिए प्रार्थना नहीं कर रहे हैं, दूसरों के लिए प्रार्थना कर रहे हैं। नहीं तो एक उद्देश्य के साथ, एक इच्छा के लिए सभी का मिलकर प्रार्थना करेंगे तो वो automatically power of prayer multiply हो जाएगा। So when you are doing group prayer, so the power of prayer will be multiplied. Not, I wouldn't use the word multiply, it will be harmonic progression. Now harmonic progression, अगर मैथमेटिक्स स्टूडेंट है तो आपको जान, आप जानते हैं there are three kinds of progressions: arithmetic progression, geometric progression and harmonic progression. Now arithmetic progression में मैं क्या होता है, एक प्लस एक दो होता है, एक प्लस एक दो होता है। और ज्योमेट्रिक प्रोग्रेशन में एक इंटू एक, अगर एक का तो छोड़िए, अगर हम तीन लेते हैं तो तीन प्लस तीन छह होता है अरिथमेटिक प्रोग्रेशन में, और तीन इंटू तीन नौ होता है ज्योमेट्रिक प्रोग्रेशन में। हार्मोनिक प्रोग्रेशन में three to the power of three हो जाता है, बहुत पावरफुल हो जाती है। तो इस तरह जो हार्मोनिक प्रोग्रेशन में जाएगा ग्रुप प्रेयर में, that is what is the principle of group dynamics. So आप सब अगर मिलके करते हैं तो दस लोग भी करते हैं, ten to the power of ten उतना पावर बन जाती है। और भगवान विल ऑल्सो हेल्प, जैसे sahaayata VINAYAKA कल आपको ब्लेसिंग उसी ये में देंगे, उसी पावर में देंगे आपको, वो कलेक्टिव कॉन्शियसनेस, मतलब हम सब मिलके वो पावर को मल्टीप्लाई होते हुए आपको आएगा वापस, तो वो आशीर्वाद अच्छा रहेगा। लेकिन अगर ब्लॉक्स रहेंगे तो वो वेस्ट, वेस्ट हो जाएगा, बेकार हो जाएगा, क्योंकि आप स्ट्रांगली हर्ट रखे हुए हैं और माफ नहीं किए हैं आपका पिताजी को या आपका बहन को, आपका वाइफ को, आ, या जो भी। So if you have not forgiven or if you have not done that homework, then to that extent, the grace will not enter into you. You will not be able to receive it. Though the Lord wants to help you, he, he is helpless. The Lord is helpless. वो असहाय बन जा रहे हैं भगवान।
इसलिए कर लीजिए। अगर जो किया ठीक है, वेरी गुड, अगर नहीं किया आज और लेट ना करें और कल आप ले लीजिए, so that your miracles will happen in your life tomorrow onwards. एक तो आप में ट्रांसफॉर्मेशन और बहुत खुश होकर भगवान मेरा बर्थडे के लिए आप इतना मेहनत किया तो आ, वो तो खुशी से आपको दे देंगे, मतलब और नो क्वेश्चंस आस्क्ड। तो ऐसा रहेगा आपका। कभी भी किसी से भी काम कर, करना है, मतलब किसी से काम चाहिए तो उनको कितना आप मस्का करते हैं ना, how much you polish, butter them and do so much of nice things and अच्छे अच्छे बातें प्रेज करना, वो सब करते हो ना। तो आप भगवान को भी ऐसा कर सकते हो। वो जानते हैं आप नाटक कर रहे हो, लेकिन वो खुशी खुशी से वो चुपचाप कुछ जैसे वे ऐसे बिहेव करेंगे जैसे उनको मालूम नहीं है और आपको आशीर्वाद दे देंगे। चलता है। हमारा गणपति बहुत ही प्यारे हैं और बहुत मतलब बच्चे जैसे हैं, तो हम भी बच्चे जैसे बोलेंगे। बोलते हैं ना कभी कभी बच्चे कि हमारे घर के ऊपर छत के ऊपर हेलीकॉप्टर आया था, तो आपको क्या बोलना है? नहीं नहीं झूठ नहीं बोलना, ऐसा नहीं बोलना है। अच्छा बोलते हैं ना, अच्छा बहुत अच्छा, कहाँ है, मैं चलो चलो देखते हैं। इस तरह माँ जो है ना ऐसा बोलती है। क्या माँ नहीं जानती है हेलीकॉप्टर नहीं आया था? जानती है, लेकिन फिर भी वैसे बिहेव करती हैं क्योंकि बच्चों को खुश करने के लिए। वैसे हम भी बच्चे हैं भगवान के, कोई भी बड़े नहीं है भगवान से। सो इसलिए जब हम ऐसे ड्रामा भी करते हैं तो वो समझ जाएंगे और आपको जो आशीर्वाद देना है और आपका जो प्रॉब्लम सॉल्व करना है या आपका इच्छा पूरा करना है वो सब आपको मिल जाएगा। तो ये रहा आपका साधना कल के लिए। तो कैसे प्रे करना है, आपको कैसे कल्पना करना है या क्या करना है क्या नहीं करना है, प्रार्थना कैसी होती है, तो वो सब हम कल बताते हुए करवा भी देंगे। सो बहुत ही पावरफुल है ये आपको जो मिलने जा रहा है कल, ये करोड़ों रुपए से भी वो तोल नहीं सकते। You can not balance it with huge crores of money also. It is so much worth, because आप जो भी मांग रहे हैं वो कितना मूल्य है उसके ऊपर उससे पता चलता है कि ये प्रार्थना का क्या मूल्य है। You must remember, prayers can move mountains, and हम चमत्कार के लिए भी प्रार्थना कर सकते हैं। आपको कोई प्रार्थना करना है, चमत्कार के लिए भी प्रार्थना कर सकते हैं। नाउ अभी मैं दो मिनट आप सोचिए, सोचकर आपको मन में कोई प्रश्न आ रहा है, कोई पूछना चाहते हैं तो अभी पूछ लीजिए, कल हमको टाइम नहीं मिलेगा। इतना जो साधना किए हुए हैं कुछ लोग, तो आपको कोई भी प्रश्न हो या आपका कोई भी अनुभव बताना चाहते हैं, शेयर करना चाहते हैं, तो वो शेयर कर लीजिए, क्योंकि शेयर करने से भी आप एक्चुअली आपका जो प्रार्थना का क्वालिटी बढ़ा रहे हैं, आपका भगवान से जो बॉन्ड है वो डेवलप कर रहे हैं, और आपका अगर कोई डाउट्स हैं तो डाउट क्लैरिफाई हो जाएगा, तो कल प्रार्थना में कोई दिक्कत नहीं होगी और आपको बेस्ट रिजल्ट्स आएँगे। So if anyone wants to ask any question, आप थोड़ा अनम्यूट करिए और पूछ सकते हैं, या आप हाथ रेज करिए तो हमारा होस्ट आपको अनम्यूट करने का परमिशन दे देते हैं। You can raise your hand.
नमस्ते।
Chat window में भी आप कुछ लिखना चाहते हो तो लिख सकते हैं।
नमस्ते। अ, मेरा एक क्वेश्चन है कि कहते हैं कर्मों का फल होगा पिछले जन्मों के या इस जन्म के कर्मों का फल होगा, तो ये कर्म जो शुरू होते हैं कहीं तो इसकी शुरुआत हुई होगी। हो सकता है कि अभी जो जीवन में हो रहा है वो वो शुरुआत हो सामने वाले के बुरे कर्म की।
हाँ, प्रश्न थोड़ा कम शब्दों में ही पूछिएगा, ठीक है, मैं समझ गया। तो आपका प्रश्न ये है कि क्या आपका पिछले जन्मों का कर्म भी वो कैसे क्लियर होते हैं। देखिए, वो कर्मों का क्लियर होना आप उसके लिए प्रायश्चित करना पड़ेगा अगर कोई बुरा कर्म हो। सोचिए उदाहरण के लिए आप अगर किसी को हर्ट किए हैं तो आपको वो कर्म आएगा वापस, तो उसके लिए प्रायश्चित करने के लिए कुछ चीजें हैं करना है। और अगर आप उसके लिए उनके लिए मतलब पश्चाताप पढ़कर उनको माफ कर सकते हैं, लेकिन पहले आपको ये तो पता चले कि आपका पिछले जन्म का कर्म क्या था, तो उसके लिए आप भगवान को बुलाकर आपको बोलेंगे तो भगवान आपको दिखाएँगे। यही हम रिस्क्रिप्टिंग रिट्रीट में करते हैं, उसके लिए एक सिस्टम है। लेकिन अब आ, कल के लिए क्या कर सकते हैं, जो भी कर्म है हमको भगवान को बोल सकते हैं कि आज इतना साधना किए हैं तो मेरा वो कर्म क्या है, हमको किसी रूप से हमको पता चले या हमको कुछ संजोग द्वारा बताएँ ताकि हम उसका प्रायश्चित कर पाएँ। और वैसे भी एक प्रार्थना कर सकते हैं कि जो भी मेरा कष्ट है वो मेरा जो कर्म है वो क्लियर करिए और मुझे वो सत्कर्मा चाहिए करके प्रार्थना कर सकते हैं। या और कोई पूछना चाहते हैं? और एक प्रश्न ले सकते हैं, टाइम बस और एक प्रश्न के लिए है, या अपना अनुभव भी बता सकते हैं।
Namaste, Kiran ji. I, I shared this yesterday. I just want to share it again, uh, just to be see the the teachings really helped in the last uh, 20 days. Uh, at the same time, you know, I had some uh, personal issues, health issues, and I talked to you. So one uh, teaching that uh, you have to be 100% surrendered to the God and uh, tell that you know this problem to be solved, like my my health issue. And uh, after you told me, you prayed, and I also prayed, and uh, Vinayaka. So I forgot about it, uh, sir, I forgot about uh, the problem, and then just waiting for the results. And uh, miraculously, the you know, results came um, uh, really good, and you know the problem is resolved. And also then the other teaching that you know you're talking about um, at uh, how you can uh, uh, you can watch and then you know, so keep watching that uh, you know the problem stay there and rather you know you uh, away from the fear. So that also really helped you know to solve my problem. Kiran ji. Thank you for uh, Vinayak and thank you Kiran ji.
Very good. So now you get that you have thanked. Your first thing is you have prayed. Then you did the OTS, observe, thank and share. जो मैं क्लास में बताया था, I have already explained to you. Observe, thank and share. So you have observed, you have thanked the Lord and you have shared. So now a miracle is expected. So you can expect another miracle and you can also pray for miracles. आप चमत्कार के लिए प्रार्थना करेंगे तो चमत्कार करेंगे। आपसे केवल जो नॉर्मल प्रार्थना करते हैं तो नॉर्मल प्रेयर करेंगे। तो you have to increase the quality of your praying also in terms of asking for miracles. भगवान के लिए कुछ भी संभव है, कुछ भी असंभव नहीं है। So you can ask for anything. और वो जो आपके लिए असंभव है और वो संभव कर देते हैं उसको चमत्कार बोलते हैं। तो अभी या आज अभी आरती से शुरू करते हैं। So you can pray for miracles tomorrow. तो ये आप स्ट्रांगली प्रे करिए और आपका साधना संपूर्ण तरह अच्छा तरह हो करके प्रार्थना करें आरती के समय। शुक्लां भरदरं विष्णु शशिवर्णं चतुर्भुजं प्रसन्नवदनं ध्यायेत् विघ्नोपशान्तये। अगजानन पद्मार्कं गजाननमहर्निशम् अनेकदन्तभक्तानाम् एकदन्तमुपास्महे एकदन्तमुपास्महे एकदन्तमुपास्महे। ॐ ॐ आकाशात् पतितं तोयं यथा गच्छति सागरम् सर्वदेव नमस्कारं केशवं प्रति गच्छति। सर्वदेव नमस्कारं केशवं प्रति गच्छति। सर्वदेव नमस्कारं केशवं प्रति गच्छति। केशवं प्रति गच्छति। केशवं प्रति गच्छति। ॐ आरती ले लीजिए।
भी ध्यान में ध्यान मुद्रा, चिन्ह मुद्रा, tip of your forefinger touching the tip of your thumb, और ऊपर फेस करते हुए घुटनों के ऊपर और सीधा बैठें, आँखें बंद करें, क्लोज योर आईज। ध्यानम And pray that tomorrow I must be able to do the right and the powerful prayer with no obstacles. And जो कुछ भी आप प्रार्थना करना चाहते हैं वो बहुत अच्छा तरह प्रार्थना हो ताकि आपका वो इच्छाएँ या समस्या पूर्ण तरह उसका उद्धार हो। आप चमत्कार के लिए प्रार्थना कर सकते हैं। You can also pray for the miracles.
अगर आप किसी के लिए प्रार्थना करना चाहते हैं जो आपके लिए प्रिय हैं या कोई भी अजनबी भी हो सकते हैं, लेकिन आप भलाई चाहते हैं, प्रार्थना करना चाहते हैं तो आप कर सकते हैं। Want to pray for somebody who is very close to you or somebody who is also a stranger. If you want to pray for that person, then you can pray now. Similarly, you can pray for the whole world to be free from suffering. And definitely tomorrow, let may Sahaayata Vinayaka bless everyone in the world. तो लोक कल्याण के लिए प्रार्थना करें और कल जरूर sahaayata vinayaka पूरा दुनिया को ब्लेस करना है करके प्रार्थना करें। sahaayata हीलर्स आपको हीलिंग देंगे। तो अगर आप हीलर हैं तो सबको हीलिंग दीजिए, और आप अगर हीलर नहीं हैं तो रिसीव करिए, ग्रहण करिए वो हीलिंग जो दे रहे हैं। sahaayata vinayaka आपको वो हीलर द्वारा हील करेंगे। Now the healers will be giving you healing. So if you are a healer, you give the healing, and if you are not, then you can receive the healing, which sahaayata vinayaka will be transferring the healing through the sahaayata healers. आप sahaayata vinayaka को धन्यवाद कीजिए। Please express your gratitude to the Lord.
Now you can relax और आंखें बंद करके रख सकते हैं, आंखें खोल खोलकर भगवान का आंखों में देख सकते हैं। गो इनटू शवासन या आप रिलैक्स आराम से बैठकर भी रिलैक्स कर सकते हैं। ओम शांति शांति शांति। ओम।
अभी धीरे से आंखें खोल सकते हैं। You can gently open your eyes. So I have two more things to tell you. One is, हमको बहुत अच्छा लग रहा है कि कल हम sahaayata vinayaka का टीचर्स ट्रेनिंग क्लास स्टार्ट किए हैं for your growth and contribution. मतलब आपका अपना ग्रोथ के लिए और फिर लोगों को कंट्रीब्यूट कैसे करते हैं। तो अगर हम किसी को मदद भी करें तो आपका मदद उनको तक पहुंचना है, अगर नहीं पहुंच पाता है तो आपका मद, आ, मदद करने का मतलब नहीं है, क्योंकि उसका फायदा नहीं हुआ किसी को। इसलिए आपको कैसे प्रॉपरली गाइड करना है लोगों को, और वो सब सीखने के लिए वो टीचर्स ट्रेनिंग कर, स्टार्ट किए हैं। लेवल वन है, बेसिक है, इंस्ट्रक्टर्स ट्रेनिंग है। कल टीचर्स डे था तो कल शुरू कर दिए हैं। हर हफ्ते बृहस्पतिवार थर्सडे को evening seven o'clock eight to eight o'clock one hour का इंडियन टाइम में होगा क्लास, और वैसे थ्री मंथ्स चलेगा, मतलब बारह क्लास। कल एक क्लास हो गया, वो बेसिकली इनॉग्रेशन और इंट्रोडक्शन था, तो वो वीडियो अवेलेबल रहेगा ताकि आप लोग देख सकते हैं। और सितंबर ट्वेल्थ से हमारा वो क्लासेस रहेगा, तो तब तक मतलब सितंबर ट्वेल्थ तक ये पूरा हफ्ता आपको मिलेगा वो क्लासेस, मतलब वो वीडियो देख सकते हैं। उसके बाद रजिस्टर करना है, रजिस्टर रजिस्ट्रेशन फ्री रखे हुए हैं, तो हम कल तक वो रजिस्ट्रेशन फ्री रखा, लेकिन कुछ लोग बोल रहे थे हमको और दो दिन टाइम दीजिए ताकि हम रजिस्टर कर नहीं पाए थे, हमको लास्ट मोमेंट इंफॉर्मेशन आया, तो कल तक रखें, मतलब तो फिर हम वो फ्री रजिस्ट्रेशन जो है निशुल्क है, वो कल तक VINAYAKA CHATURTHI तक रखे हैं। कल VINAYAKA CHATURTHI रात को बारह बजे के बाद वो आ, लिंक में रजिस्टर कर तो जरूर सकते हैं, लेकिन उसका जो फीस है थाउजेंड रुपीस है। तो वो VINAYAKA CHATURTHI के विनायक दिन आपको भगवान का आशीर्वाद और गिफ्ट भी समझ सकते हैं। तो ये भी एक अच्छा गिफ्ट आपको कल तक मिल रहा है। तो ये इसमें आप बहुत कुछ सीख पाएंगे और लोगों तक दे पाएंगे। Growth and contribution, these are two basic human needs out of the six human needs for everybody in life to be happy. तो ये एक था। और दूसरा आप सभी को और एक मैसेज है कि याद दिलाना है कि कल जरूर आप अर्चना puja में रजिस्टर करके ज्वाइन कर लीजिए। अगर नहीं भी हो पाता तो लिंक जो यूट्यूब का मिलेगा वहां पे ज्वाइन कर सकते हैं। अगर यूट्यूब लिंक नहीं मिलेगा डोंट वरी, आप sahaayata dot O R G slash chaturthi में जाएंगे तो वहां पे आपको वीडियो मिल जाएगा, फुल स्क्रीन में कर सकते हैं। जिनको those who are not able to understand Hindi and English, तो तेलुगु या ओडिया या जो भी language, and French also if you want, you can just go to the YouTube uh, page when you are watching. तो वहां पे एक व्हील आइकॉन रहेगा, सेटिंग्स उधर पास में कहीं है, तो you just click that, subtitles click करिए और आपका भाषा मिलेगा, तो वो भाषा क्लिक करेंगे तो आपको सबटाइटल्स आ जाएगा आपका भाषा में। तो those who do not know, everyone knows about this, but those who do not know, this will be helpful so that you can watch with the language. ठीक है, सो नमस्ते, sahaayata VINAYAKA शरणम। और कल बहुत ही पवित्र दिन है, तो फिर कल VINAYAKA CHATURTHI के दिन मिलेंगे। नमस्ते, sahaayata VINAYAKA शरणम।